उहाँ निशाचर रहहि सशंका, जब ते जारि गयउँ कपि लंका। निज निज गृह सब करहि विचारा, नहीं निशिचर कुल केर उपारा। जासु दूत बल बरनि न जाई, तेहि आए पुर कवन भलाई। दूतिन सन सुनि पुर जन बानी, मंदोदरी अधिक अकुलानी। रहसि जोरि कर पति पग लागी, बोली बचन नीत रस पागी। कंत करस हरि सन परिहरहूँ, मोर कहाँ अति हित हिय धरहूँ। समुझत जासु दूत कई करनी, स्त्रवहि गर्भ रजनी चर घरनी। तासु रानी तासु नारी निज सचिव बोलाई, पठहु कंत जो चाहूँ भलाई। तव कुल कमल विपिन सुखदाई, सीता सीत निशा सम आई। सुनहु नाथ सीता बिनु दीन्हे, हित ना तुम्हार शंभु अज कीन्हे। राम बान गहि गन सरिस निकर निशाचर भेख। तब लागी ग्रसत ना तब लगी जतनु करहु तजि टेक। सियापति रामचंद्र की जय। मंगल भवन अमंगल हारी, कबहु दशरथ अजिर बिहारी। अर्थात वहाँ लंका में तब से राक्षस डरते रहते हैं जिस जब से हनुमान जी लंका को भस्म कर आए। अपने अपने घरों में विचार करने लगे कि अब राक्षसों का वंशज उबर नहीं सकेगा। जिनके दूत का बल कहीं नहीं जाता, कहा नहीं जाता, फिर उनके आने पर नगर में कौन भलाई होगी। <clears throat> जब यह बात दूतों के मुख से मंदोदरी को ज्ञात हुई तो वह बहुत व्याकुल हो गई। वह हाथ जोड़ पति के चरणों में गिर पड़ी और नीति रस से पगी हुई वाणी में बोली, हे कंत, भगवान से बैर त्याग दीजिए और मेरा यह अत्यंत भय हितकारी कथन हृदय में धारण कीजिए। भला जिनके दूत की करनी सुन राक्षसियों के गर्भ गिर जाते हैं, यदि वह अपनी भलाई चाहते हैं तो उन तो उसकी स्त्री को मंत्री द्वारा बुलाकर भेज दीजिए, क्योंकि तुम्हारे कुल कमल के लिए सुखदाई सीता शीतकालीन और रात्रि के समान आई हैं। हे नाथ सुनो, सीता को बिना दिए शिव जी और ब्रह्मा जी भी तुम्हारा भला नहीं होगा, से भी तुम्हारा भला नहीं होगा। श्री राम जी के बाण विषधर सर्पों के समान और सब राक्षस मेढक के समान हैं। तब जब तक न ग्रसें तब तक हट छोड़ उनके वचन का उपाय कर लो, अर्थात जानकी को श्री राम से मिला दो।